नमस्कार दूस्तू मैं हूँ आपका दोस्त अभी शेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं सिपला स्टॉक के पारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ करीबन 1% की तेजी स्टॉक ने पना कर दिखाए है देख सकते हैं 1,088 रुपीज पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नजरा रहा है वहीं 3-hour चार्ट के अगर मैं बात करूँ यहां पर जो हमारा सपोर्ट है वो अभी भी परकरार है 1,064 रुपीज 54 पैसे का तो इसको as a stop loss यूज करके चलना है देख सकते हैं धीरे धीरे एक recovery mode में stock आ चुका है देखिए जिस प्रकार से उपर जाने की कोशिश stock कर रहा है अगर यही तेजी चारी रहती है तो आने वाले ट्रेडिंग सेशन्स में जो target stock achieve करेगा वो है 1100-1125 यहां तक की 1150 तक के targets achieve होते हुए हमें दिखाए देंगे तो अगर आपके portfolio में पहले से ही sipla stock hold है continue hold करके चल सकते हैं लेकिन यहां पर अगर आप fresh buying करना चाहते हैं तो अभी आपको थोड़ा wait and watch की ही strategy अपना कर चलनी पड़ेगी जैसे ही buying का मौका बनता है हमें के video जरूर पनाएंगे तो यही strategy आपको उपनानी है sipla stock में आप चाहें तो अपने खुद की analysis खुद की research जरूर करके चल सकते हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद